अडानी ग्रुप के स्टॉक्स की बात कर लेते हैं। आज क्या हो रखा है अडानी ग्रुप के स्टॉक्स में, उसको डिस्कस करेंगे। और देखो, मैं पहले बता देता हूं आपको कि अपना एक व्यू क्लियर रखो। आप अपना व्यू ऐसे डेली डेली चेंज मत किया करो कि स्टॉक गिर गया तो स्टॉक ख़राब हो गया, स्टॉक बढ़ गया तो स्टॉक बहुत अच्छा हो गया। अब जैसे मैंने अपना व्यू बना रखा है कुछ स्टॉक्स में कि भाई वो चाहे स्टॉक कहीं भी कितने भी भाग जाए, मेरे लिए वो बुरे ही रहते हैं, मुझे वो अच्छे नहीं लगते। जैसे भाई सर्किट वाले स्टॉक हो गए, आर पावर जैसे हो गया भाई विकास लाइफ, जैसे भाई हो गया ऑर्चिड फार्मा, जिनमें सर्किट अपर सर्किट लगते हैं। अब चाहे भाई ये चाहे 200 परसेंट वहाँ से भाग जाएं जहाँ पे भी चलते हैं, या वहाँ से 500 परसेंट भाग जाएं, मेरे लिए तो भाई वैसे के वैसे ही रहेंगे। मैंने व्यू बना रखा है अपना, मुझे बिल्कुल पसंद नहीं है। और मैंने कुछ स्टॉक चाहे वो नीचे गिर रहे हों, जैसे हो गया एफिल इंडिया, जैसे हो गए अडानी के स्टॉक्स, जैसे हो गया भाई इंडिया मार्ट, जो अच्छे स्टॉक हैं वो चाहे नीचे गिर जाएं, मेरा व्यू फिर भी उन पर अच्छा ही रहता है, क्योंकि मुझे पता है सूनर और लेटर ये स्टॉक रिकवरी दिखाएंगे और रिकवरी भी दिखाएंगे और काफ़ी अच्छे रिटर्न भी देंगे। पास्ट में भी इन्होंने अच्छी परफॉर्मेंस दी, आने वाले टाइम में ना तो बिजनेस भी इनका अच्छा इंप्रूव होगा, आने वाले टाइम में इनकी फाइनेंशियल ग्रोथ भी अच्छी होगी और आने वाले टाइम में इनके रिटर्न भी अच्छे होंगे। बस ये है कि पैनिक शॉर्ट टर्म के लिए हो सकता है, लेकिन ऐसा नहीं कि लॉन्ग टर्म के लिए पैनिक होगा। शॉर्ट टर्म में तो भाई किसी स्टॉक्स में भी पैनिक हो सकता है, और ऐसा नहीं है रिलायंस जैसा स्टॉक है वो कंसोलिडेशन कर रहा है, एक साल हो गया। हिंदुस्तान यूनिलीवर जो भाई दिग्गज दिग्गज स्टॉक हैं वो कंसोलिडेट कर सकते हैं जब एक एक साल, तो अभी इनमें अडानी ग्रुप में तो कोई कंसोलिडेशन हुआ भी नहीं है, मुश्किल से दस पंद्रह महीना महीना भर भी नहीं हुआ है। आ, उसके बाद बंदे पैनिक करने लगते हैं। तो देखो पैनिक करने से कुछ नहीं होता स्टॉक मार्केट में, आपको पेशेंस रखने पड़ेंगे। आप पेशेंस हैं तभी आप कुछ कर सकते हैं स्टॉक मार्केट में। और जब भाई लोगों को फियर होता है वही एक मौका होता है भाई स्टॉक को एक्यूमुलेट करने का, या भाई अपने अगर आपने भागते हुए स्टॉक को चेस किया और वहाँ हायर प्राइस पे खरीद लिया तो एवरेजिंग करने का। तो ये दो तरीके होते हैं। बाकी देखो पॉजिटिव न्यूज़ भी आती है स्टॉक्स में, निगेटिव न्यूज़ भी आती है, इसको ना ना मैं रोक सकता हूँ, ना मेरे हाथ में है, ना भाई किसी के हाथ में है। ये तो चलता रहता है मार्केट में, कभी पॉजिटिव न्यूज़ आ सकती है तो स्टॉक हो सकता है भाग जाए, कभी निगेटिव न्यूज़ आती है तो हो सकता है स्टॉक थोड़ा गिर जाए, और हो सकता है ऑल दो न्यूज़ का कभी कभी कुछ असर भी नहीं पड़ता, तो ये चलता रहता है। आपको स्टॉक पे अपना एक व्यू रखना है, आपको भरोसा रखना है कि हाँ ये स्टॉक मुझे पसंद है, चाहे भाई उसमें कोई निगेटिव न्यूज़ आए चाहे भाई पॉजिटिव न्यूज़ आए। निगेटिव न्यूज़ आएगी तो आपको बाइंग बाइंग करने का मौका मिलेगा उस स्टॉक्स में, और पॉजिटिव न्यूज़ आएगी तो आपको प्रॉफिट पे राइट करने का मौका मिलेगा, प्रॉफिट को एंजॉय करने का, प्रॉफिट को बुक करने का, पार्शली प्रॉफिट बुक करने का मौका मिलेगा। और यही मैं करता हूँ, और यही जो भी भाई करना चाहे वो कर सकते हैं। मेरा जो व्यू है मैंने आपके साथ शेयर कर दिया। अब स्टॉक्स के तरफ देख लेते हैं क्या करना है। अडानी एंटरप्राइजेज कोई ज़्यादा गिरा नहीं है। अडानी ग्रीन देखो कल बहुत गिरा था, मैंने बताया था नौ सौ रुपये के आसपास अच्छा सपोर्ट है, और नौ सौ से नीचे भी आज ये चला गया था, तो भाई हो सकता है पैनिक करने वाले पैनिक भी कर सकते हैं, निकल सकते हैं। और मैं ऐसा नहीं कह रहा हूँ कि भाई हाँ यहाँ से ये बिल्कुल एकदम आ, कल से भी भागता हुआ चला जाएगा और फिर उसके पीछे भी कभी रुकेगा नहीं, भाई ऐसे ही अभी ये चलेंगे। एक दिन गिर सकते हैं, फिर अगले दिन भाग सकते हैं, ऐसे धीरे धीरे भागेंगे, धीरे धीरे कंसोलिडेट होंगे, फिर उसके बाद ये तभी मैं कह रहा हूँ कि लगभग छः महीने एक साल रुक जाओ अगर अडानी के स्टॉक्स में हो तो भाई आपको रिटर्न अच्छे मिल सकते हैं। अगर आप ऐसे सोचोगे कि भाई दस दिन में पंद्रह दिन में ये भाई आर कॉम आर पावर नहीं है कि डेली अपर सर्किट लगते चले जा रहे हैं और आपके भाई बीस दिन में पैसे हो गए भाई दुगने, तो इस तरीके से तो नहीं होगा इनमें। और अडानी पोर्ट में मैंने देखो कहा था कि मुझे भाई पसंद है सात सौ रुपये से नीचे, तो सात सौ रुपये से नीचे अभी भी चल रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। आ, आ, ठीक दिखता है मुझे। छः सौ चालीस रुपये मैंने इसका भी बताया था, नीचे सपोर्ट आता है और उससे नीचे जाता मुझे दिखता नहीं है। और adani power की बात करोगे नाइन्टी टू रुपये मैंने बताया था, नीचे इससे ज़्यादा दिखता नहीं है। अगर वहाँ कहीं पे मिलता है तो एवरेजिंग करने का मौका होगा, या भाई आप कर सकते हैं अपना नई एंट्री भी ले सकते हैं। आ, भाई अगर आपको पैनिक ना हो कि भाई हाँ ये अडानी पता नहीं क्या हुआ, डीलिस्टिंग या जो भी ऐसे रूमर्स चलते रहते हैं, तो इन, इन बातों के बारे में नहीं देखना है फिर। और adani transmission के बारे में सुबह ही मैंने खबर बताई थी कि भाई adani transmission में खबर आ रखी है, आ, इनकी जो आर्म्स है अडानी इलेक्ट्रिसिटी कुछ भाई इन्होंने किया था, जो भी फंड रेजिंग थी कुछ भी था, तो उस वजह से ये भी भाग रखा है आज। adani gas का भी मैंने बताया था कि गैस की भाई जो कीमतें हैं बढ़ रही हैं, गैस की ये डिमांड बढ़ रही है, आने वाले टाइम में गैस की डिमांड और बढ़ेगी, कीमतें और बढ़ेंगी, उससे adani gas भाई काफ़ी अच्छे रिटर्न दे सकता है। ऑल्दो इनके रिजल्ट के बाद भी ये स्टॉक्स भाग सकते हैं, रिजल्ट अच्छे आएंगे अगर तो, तो रिजल्ट की और मैं कह रहा था वेट कर सकते हो। और रिजल्ट की अभी कोई डेट आई नहीं है इनके किसी भी स्टॉक की, आएगी तो मैं आपके साथ डिस्कस कर ही लूँगा, आपको पता ही है। तो ये सब कुछ डिस्कस कर लिया है मैंने। बाकी देखो आपकी मर्जी है, आपका पैसा है, आप अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से पूछ सकते हैं, अपना एक व्यू बना सकते हैं। सुननी सबकी है, करनी अपनी है। और बाकी चैनल पर नया है तो कर लो सब्सक्राइब, और वीडियो को दोस्तों के साथ शेयर भी कर देना, और आ, क्या करना है, लाइक कर देना। जय हिंद दोस्तों।